इमर्जेंसी एक आगामी बॉलिवुड ड्रामा फिल्म है। फिल्म में कंगना रनौत इंदिरा गांधी का किरदार निभाएगी। फिल्म की पठकथा और सवांध रितेश शाह ने दिया है। यह फिल्म 14 जून 2024 में रिलीज होगी। इमर्जेंसी 1975 में हुई सच्ची घटना का वर्णन करती है जो प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी के नेत्रत्व में हुई थी, जो भारतिय इतिहास की सबसे शक्तिशाली महिलाओं में से एक थी। फिल्म में कंगना के अलावा अनुपम खेर, जै प्रकाश नारायन के रूप में, श्रेयस तलपध्धे, अटल बि फिल्म इमर्जेंसी के लिए पूरी तरह से तयार हैं। सबसे खूंखार और उग्र प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी के सिनेमा घरों में गरजने से इतिहास जीवन्त हो उठता है। फिल्म के पोस्टर में कंगना इंदिरा गांधी के अवतार में नजर आ रही है। हालांकि टकराव से बचने के लिए फिल्म की रिलीज को स्थगित कर दिया गया था लेकिन अब नई रिलीज डेट कार्तिक आर्यन की चंदू चैंपियन के साथ टकरा रही है। कंगना ने न केवल मुख्य भूमी का निभाई है बलकि फिल्म का निर्देशन भी किया है। यह फिल्म पहले नवंबर 2023 में रिलीज होने वाली थी। प्रशंसकों को इसकी जानकारी देते हुए कंगना ने लिखा था। अन्य इकाईयों को सभी से मिली जबरदस्त प्रतिक्रिया ने हम सभी को प्रोचसाहित किया। मेरा दिल खुशी से भरा है और मैं जहां भी जाती हूँ। लोग मुझसे इमर्जेंसी की रिलीज डेट के बारे में पूछते हैं। कंगना रनोत ने फिल्म के टीजर को मिली उत्साह पूर्ण प्रतिक्रिया के लिए आभार व्यक्त किया था। उन्होंने यह भी साजा किया कि टीम ने रिलीज की तारीख को आगे बढ़ाने का फैसला किया है।